स्वागत, वंदन, अभिनंदन। आज हम चर्चा करेंगे एक ऐसे टॉपिक की जो है Stress एंड Strain. आप इस लॉकडाउन में काफ़ी सारे लोगों को Stress हो गया है, बहुत सारे लोगों को बिजनेस का Stress रहता है, काफ़ी सारे लोगों को जॉब का Stress रहता है, लेकिन वो Stress Strain नहीं है ये ये Physics वाला Stress Strain है या स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल वाला Stress Strain है, Mechanics वाला Stress Strain है, BME वाला Stress Strain है। तो उस Stress से जो आपके जीवन में है, आम आदमी के जीवन में रहता है, उससे इसका सरोकार नहीं है। कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे उससे कनेक्ट होता है कि नहीं। And be update in your life, जीवन में हमेशा अपडेट रहें, कुछ नया सीखते रहें। Stress क्या है? Stress को समझने के लिए तीन डायग्राम आपको नजर आ रहे हैं। पहले डायग्राम में एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक है जिस पे कंप्रेसिव फोर्स लग रहा है। कंप्रेसिव मतलब जो आपको फोर्स दबा रहा है उसको। उसी के नीचे जो डायग्राम आपको दिख रहा है, उसके नीचे वर्टिकली अगर आप नीचे आते हैं, ये डायग्राम आपको दिख रहा है, इसमें टेंसाइल फोर्स लग रहा है, खींचने की कोशिश कर रहा है। और ये दोनों फोर्स जिस सरफेस पे एक्ट कर रहे हैं उस सरफेस के परपेंडिकुलर है। तीसरी स्थिति ये है कि इसमें यहाँ पे जो फोर्स लग रहे हैं तीसरे डायग्राम में, वो सरफेस के पैरेलल लग रहे हैं। जिस सरफेस पे फोर्स लग रहे हैं वो पैरेलल फोर्सेज हैं। तो ये कम पहले वाले में कैसे थे कंप्रेसिव फोर्सेज, दूसरे में कैसे थे टेंसाइल फोर्सेज, और तीसरे वाले फोर्स कहलाते हैं हमारे शियर फोर्स। शियर फोर्स मतलब किसी सरफेस के टेंजेंशियली या पैरेलल जो फोर्स काम करते हैं उन्हें बोलते हैं शियर फोर्स। तो Stress पे जाने से पहले इसको समझना आवश्यक था। आगे बढ़ रहे हैं हम। Stress क्या है इसको समझते हैं। Whenever a body is subjected to external force as shown in the figure, अभी फिगर में हमने देखा, then a resistive force is developed within the body against this applied force. This resistive force per unit area is known as stress. Mathematically stress बराबर है रेजिस्टिव फोर्स अपॉन एरिया। यहाँ पे आपने देखा ना रेजिस्टिव फोर्स अपॉन एरिया, और इसे हम रो से नोट करते हैं, रो बराबर एफ अपॉन ए। जब किसी बॉडी पर कोई एक्सटर्नल फोर्स लगाया जाता है तो उस बॉडी के अंदर एक रेजिस्टिव फोर्स डेवलप हो जाता है। That resistive force per unit area कहलाता है Stress. बड़ा सिंपल है, resistive force developed within a body against the applied force is known as stress. ठीक है, बड़ा आसान, एकदम सिंपल है। ऐसा आम जीवन में भी होता है, जब बाहर से आपको फोर्स लगता है, बॉस आपके ऊपर चिल्ला रहा है या आपके ऊपर परिस्थिति खराब हो रही है बिजनेस में, क्लाइंट आपको नहीं मिल रहे हैं, तो वो एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है आपके ऊपर, तो आपके बॉडी के अंदर एक रेजिस्टेंस डेवलप होने लगता है परिस्थितियों के लिए। That is also stress. वो Stress पैदा करती है आपके शरीर के अंदर, लेकिन उसका इस Stress से ज़्यादा लेना देना है नहीं। आगे आगे बढ़ रहे हैं हम। अब Stress की यूनिट क्या होगी? Stress बराबर क्या है? Stress equal to force upon area. तो ऐसा यूनिट ऑफ Stress हो जाएगी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। क्यों हो जाएगी भाई? क्यों? फोर्स की यूनिट क्या होती है? न्यूटन, ये रहा फोर्स, और एरिया क्या होती है? मीटर स्क्वायर। तो ऐसा यूनिट ऑफ Stress क्या हो जाएगी? न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ये न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, इसे पास्कल भी बोलते हैं हम। Stress तीन प्रकार की होती है। टेंसाइल Stress कब? जब टेंसाइल फोर्स लग रहे हो, ये वाले। कंप्रेसिव Stress कब? जब कंप्रेसिव फोर्स लग रहे हो। और शियर Stress कब? जब शियर फोर्स लग रहे हो। Then resistive force per unit area हमारे क्या हो जाएंगे? Stress हो जाएंगी। तो तीन प्रकार की Stress है। फोर्स कैसा लग रहा है उसके आधार पे Stress डेवलप होती है, ये स्पष्ट होगा आपको। अब Strain, When a body is subjected to external force, जब किसी बॉडी पे हम एक्सटर्नल फोर्स लगाते हैं, बाह्य बल लगाते हैं, then a change in dimension, तो उसका डायमेंशन चेंज हो सकता है। क्या चेंज हो सकता है? लेंथ हो सकता है, विड्थ हो सकता है, या डायमीटर हो सकता है सिलेंड्रिकल है तो, थिकनेस हो सकता है, या वॉल्यूम हो सकता है। इनमें से कोई डायमेंशन चेंज हो सकता है या सारे चेंज हो सकते हैं अगर उसके अंदर सारी चीज़ें आ रही हों तो। जैसे डाई जिसका विड्थ और लेंथ और थिकनेस है उसके अंदर डायमीटर तो होगी नहीं। डायमीटर की बात कर रहे हैं मतलब हम बात कर रहे हैं सिलेंड्रिकल की या स्फेरिकल की, right. When a body is subjected to external force, then a change in dimension of body takes place. तो बॉडी का डायमेंशन चेंज होगा। अगर आप रबर को खींचेंगे तो उसकी लंबाई बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी, उसकी थिकनेस घटेगी कि नहीं घटेगी। Ratio of change in dimension, किसका रेशियो है? चेंज इन डायमेंशन, डायमेंशन में जो चेंज आया, and original dimension is known as strain. It is denoted by epsilon, इसे एप्सिलॉन से प्रदर्शित करते हैं। It is unitless. भाई यूनिटलेस क्यों है? क्योंकि चेंज इन डायमेंशन है और ओरिजिनल डायमेंशन है। अगर चेंज इन लेंथ है अपन ओरिजिनल लेंथ है तो क्या होगा? डायमेंशनलेस होगा। Change in volume upon original volume है तो डायमेंशनलेस होगा। मैथमेटिकली Strain बराबर क्या है? Change in dimension upon original dimension. और किससे नोट कर रहे हैं इसको? एप्सिलॉन से नोट कर रहे हैं। सिंपल सी बात है। Strain इसकी कोई यूनिट नहीं होती, इसकी कोई डायमेंशन नहीं होती, ये डायमेंशनलेस यूनिटलेस टर्म है। Strain भी तीन प्रकार के होते हैं। पहला है लॉन्गिट्यूडनल Strain. लॉन्गिट्यूडनल Strain अगर जिस दिशा में हम फोर्स लगा रहे हैं उसी दिशा में अगर हम डायमेंशन नाप रहे हैं, मतलब लंबाई के अलोंग अगर हम फोर्स लगा रहे हैं और लंबाई के अलोंग ही हम चेंज लेंथ को नाप रहे हैं तो हम बात करेंगे लॉन्गिट्यूडनल Strain की। लेकिन आपने फोर्स लगा रखा है विड्थ के अलोंग तो आप फिर विड्थ की बात करेंगे। अगर आपने फोर्स लगा रखा है थिकनेस के अलोंग तो आप थिकनेस वाले की बात करेंगे। Ratio of change in length and original length is known as longitudinal strain, provided that, इस कंडीशन को समझना है, the load, जो भी लोड लग रहा है हमारा, टेंसाइल हो सकता है या कंप्रेस हो सकता है, is applied along the length. जो आपका लोड है वो भी अलोंग the length लगा हुआ है, ठीक है। मैथमेटिकली लॉन्गिट्यूडनल Strain क्या है हमारी? वो है change in length upon original length. इसे हम एप्सिलॉन टी या एप्सिलॉन सी से प्रदर्शित कर रहे हैं। एप्सिलॉन टी मतलब टेंसाइल Strain और एप्सिलॉन सी मतलब compressive strain. Delta L upon L, change in length upon original length, अगर उसकी लेंथ में चेंज आया है तो। दूसरी है लेटरल Strain. आपने फोर्स लगाया लंबाई के अनुदेश, ये डायग्राम आपको नजर आ रहा है, इस डायग्राम आप देख सकते हैं। अगर आपने फोर्स लगाया लंबाई के अलोंग और इसे आप खींचेंगे तो इसकी विड्थ भी तो घटेगी, इसकी थिकनेस भी तो चेंज होगी। तो जो फोर्स लगाया है उसके परपेंडिकुलर क्या है इसकी, उसके परपेंडिकुलर इसकी विड्थ है, उसके परपेंडिकुलर क्या है इसकी थिकनेस है। तो strain produce at right angles to the direction of applied force. यहाँ फोर्स किसके अलोंग लग रहा है? लंबाई के अलोंग। तो लंबाई की पे परपेंडिकुलर होती है विड्थ, लंबाई पे परपेंडिकुलर क्या होगी हमारी थिकनेस, या इसकी हाइट कह लीजिए, उसके परपेंडिकुलर है। तो जिस डायरेक्शन में फोर्स लगाया है उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन का जो डायमेंशन चेंज होगा उससे जो Strain आप निकालोगे उससे कहोगे आप lateral strain. The strain produce at right angles to the direction of applied load is termed as lateral strain. जैसे यहाँ पे हमने लिखा हुआ है change in width upon original width, और हमारा फोर्स लग रहा है लेंथ के along, that is lateral strain. तीसरा टर्म है volumetric strain. Ratio of change in volume and original volume of the body is known as volumetric strain. Simple सी बात है, वॉल्यूम में अगर कोई चेंज आया है, इसकी लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई अगर चेंज हो रही है तो change in volume upon original volume, this is very simple, that is strain. अब है पॉइजन्स रेशियो। ये पॉइजन जहर वाला पॉइजन नहीं है, एक साइंटिस्ट थे पॉइजन, इन्होंने मैथमेटिक्स में काफ़ी काम किया है, उनके नाम से जाना जाता है। It is defined as the ratio of lateral strain, अभी देख हमने लेटरल Strain क्या होता है, and longitudinal strain. Lateral strain और लॉन्गिट्यूडनल Strain दोनों ही Strain है के अनुपात को हम बोलते हैं Poisson ratio, provided that material is stressed within elastic limit. शर्त क्या है? बशर्ते, जैसे अभी लॉकडाउन खुलेगा सत्रह के बाद तो बशर्ते खुलेगा, सशर्त खुलेगा वो। Provided that material is stress within elastic limit. शर्त यह है कि मटेरियल पे जो Stress लगाई गई है वो इलास्टिक लिमिट के अंदर लगाई गई है भाई, ठीक है। This ratio is always a constant for a given material. अलग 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 मटेरियल की कांस्टेंट होता है, जैसे एल्यूमिनियम का पॉइजन रेशियो अलग होगा, स्टील का अलग होगा, कास्ट आयरन का अलग होगा, हर एक मटेरियल का अलग अलग होता है। It is generally denoted by one upon M या म्यू, वन अपॉन एम या म्यू से इसको प्रदर्शित करते हैं। For most of the material Poisson ratio varies from zero point two five to zero point three three, ये यहाँ से यहाँ तक वेरी करता है ज़्यादा मटेरियल के लिए, लेकिन रबर के लिए इसकी वैल्यू थोड़ी ज़्यादा है। However for rubber its value range from zero point four five to zero point five zero. ये हुआ पॉइजन रेशियो। आगे बढ़ रहे हैं भाई। अब है हुक्स लॉ। हुक्स लॉ बड़ा महत्वपूर्ण है भाई। हुक्स लॉ पे बहुत क्वेश्चन बनते हैं, जो आपका नीट वगैरह होता है, आई I T वगैरह होता है, उनमें भी हुक्स लॉ पे क्वेश्चन बनते हैं Physics में। क्या है हुक्स लॉ, समझते हैं जरा। It states that, क्या कहता है ये, that within elastic range, elastic range के अंदर इलास्टिसिटी क्या होती है, इसके लिए आप जाकर के आप हमारा वीडियो देख सकते हैं चैनल पे, जिसमें मैकेनिकल प्रॉपर्टीज की बात की गई है, वहां पे आप इलास्टिसिटी को सर्च कर सकते हैं और आई बटन को क्लिक भी कर सकते हैं। It states that within elastic range stress is directly proportional to strain. Elastic range के अंदर Stress Strain के समानुपाती होती है। Mathematically stress is proportional to strain, ये दिख रहा है हमें, Stress Strain के प्रोपोर्शनल है। अगर हम प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाएंगे तो आई कांस्टेंट आ जाएगा, तो Stress अपॉन Strain बराबर क्या हो जाएगा, सिग्मा, ये दिख रहा है आपको, उससे हम Stress को प्रदर्शित करते हैं और एप्सिलॉन से Strain को प्रदर्शित करते हैं, बराबर constant. This constant of proportionality is known as modulus of elasticity, इसे हम बोलते हैं मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी।
SI unit of modulus of elasticity same is that of stress. इसकी जो यूनिट होगी वो Stress की यूनिट जैसी होगी। वो क्या है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है, पास्कल। क्यों होगी? क्योंकि आप देख रहे हैं ये जो कांस्टेंट है ये Stress और Strain का रेशियो है। Strain तो डायमेंशनलेस है, Strain तो यूनिटलेस है, तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, इस कांस्टेंट की Stress के बराबर हो जाएगी। और ये कांस्टेंट क्या है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। तो इसकी यूनिट मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की यूनिट और Stress की यूनिट सेम होती है, वो होती है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या पास्कल। अब है यंग्स मॉडुलस। यंग्स मॉडुलस इलेवेंथ के बच्चों को आता है और नीट वाले बच्चों को, जे डब्ल्यू वाले बच्चों को इससे रिलेटेड क्वेश्चन न्यूमेरिकल आते हैं। यंग्स मॉडुलस क्या है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है वो, लेकिन किस कंडीशन में जरा देख लें हम। The ratio of tensile stress और कंप्रेसिव Stress, मतलब यहाँ पे बात हो रही है लॉन्गिट्यूडनल Stress, Strain की। The ratio of tensile stress और compressive stress to the corresponding strain. ये कौन सी Stress हुई हमारी, ये हुई लॉन्गिट्यूडनल Strain हुई। यहाँ पे is a constant, this ratio is known as Young's modulus. ये भी मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है, बशर्ते इसमें क्या लिया गया है, इसमें लॉन्गिट्यूडनल Strain ली गई है, सीधी बात यह है। This ratio is known as Young's modulus and it is denoted by E. इसे ई से प्रदर्शित करते हैं। ई बराबर क्या है, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन। सिग्मा क्या है हमारा यहाँ पे, आपको मालूम है अच्छी तरह से, कंप्रेसिव Stress है या टेंसाइल Stress है। और एप्सिलॉन क्या है, एप्सिलॉन हमारा है लॉन्गिट्यूडनल Strain. अब कोई कहेगा भाई कंप्रेसिव फोर्स लग रहा है तो उसकी लंबाई घटेगी तो चेंज इन लेंथ नेगेटिव आएगा, और टेंसाइल फोर्स लग रहा है तो लंबाई बढ़ेगी तो चेंज इन लेंथ पॉजिटिव आएगा, Strain पॉजिटिव आएगी, उससे कोई फर्क पड़ना नहीं है। Thank you very much for watching this video. Please like, comment and share this video. You are also requested to subscribe this channel. If you have any query, then please write your question in the comment section. I will respond. Jai Hind, Jai Bharat.